प्रिष्ट संख्या 189 बटोर प्रित्वी की पूरी उर्जा उठेगा धीरे धीरे जमीन से जमीन पर गिरा आदमी और अपने लड़कडाते कदमों से नापते दूरियां पहुँच जाएगा वहां जहां उस जैसे तमाम आदमियों पर बहस चल रही होगी नगाडे की तरह बज़ते हैं शब्द निर्मला पुतुल जन्म सन 1972 दुमका जारखंड प्रमुख रचनाएं नगाडे की तरह बज़ते शब्द अपने घर की तलाश में निर्मला पुतुल का जन्म एक आदिवासी परिवार में हुआ इनका आरंभिक जीवन बहुत संघर्ष में रहा घर में शिक्षा का महौल होने पिता और चाचा शिक्षक थे के बावजूद रोटी की समस्या से जूझने के कारण नियमित अध्यायन बाधित होता रहा नर्स बनने पर आर्थिक कष्टों से मुक्ती मिल जाएगी जन्थारी समाज और उसके राग बोध से गहरा जुड़ाव पहले से था नर्सिंग के शिक्षा के समय बाहर की दुनिया से भी परिचाय हुआ दोनों समाजों की क्रिया प्रतिक्रिया से यह बोध विक्सित हुआ जिससे वह अपने परिवेश की वास्तविक स्थिती को समझने में सफल हो सकी उन्होंने आदिवासी समाज की वी संगतियों को तली नता से उके राहे कड़ी मेहनत के बावजूद खराबदशा, कुरीतियों के कारण बिगड़ती पीड़ी थोड़े लाब के लिए बड़े समझोते, पुरुष वर्चस्व, स्वार्थ के लिए परियावरन की हानी, शिक्षित समाज में दिक्कूओं और व्यवसाईयों के हाथों कटपुतली बनना आदि वे स्थितियां हैं जो पुतुल की कविताओं के केंदर में हैं पृष्ट संख्या 180 वे आदिवासी जीवन के कुछ अंचुए पहलूओं से कलात्मक्ता के साथ हमारा परिजय कराती हैं और संथाली समाज के सकारात्मक और नकारात्मक दोनों पहलूओं को बेबाकी से सामने रखती हैं संथाली समाज में जहां एक और सादगी, भोलापन, प्रकृति से जुडाओं और कठोर परिश्रम करने की क्षमता जैसे सकारात्मक तत्व हैं वहीं दूसरी और उसमें अशिक्षा, कुरीतियां और शराब की और बढ़ता जुकाओं भी है आओ मिलकर बचाएं इस कविता में दोनों पक्षों का यथार्त चित्रन हुआ है व्रिहत्तर संदर्व में यह कविता समाज में उन चीजों को बचाने की बात करती है जिनका होना स्वस्थ सामाजिक प्राकृतिक परिवेश के लिए जरूरी है प्रकृति के विनाश और विस्थापन के कारण आज आदिवासी समाज संकट में है जो कविता का मूल स्वर है संथारी भाषा से हिंदी रुपांतर अशोग सिंग ने किया है